इस मॉड्यूल में हम देखेंगे कि एम एस एक्सेल हमें किस किस्म के और कितनी किस्म के Analytics ऑफ़र करता है। जितनी भी एनालिसिस, जितने भी Analytics एक्सेल में मौजूद हैं, उनको हम प्राइमरीली तीन किस्म के Analytics में डिवाइड कर सकते हैं। ये डिस्क्रिप्टिव भी हो सकते हैं, ये कंपैरेटिव भी हो सकते हैं और ये पैटर्न डेवलपमेंट या जिनको हम कहते हैं एसोसिएटिव, वो भी हो सकते हैं। इन तीन के अलावा एम एस एक्सेल हमें किसी और किस्म के Analytics ऑफ़र नहीं करता। आ, ये सेशन प्राइमरीली फोकस कर रहा है डिस्क्रिप्टिव के ऊपर। अगले सेशंस में हम देखेंगे कि जो कंपैरेटिव्स हैं या जो एसोसिएटिव हैं उनको हम कैसे डील करेंगे। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स को जब हम बात करते हैं तो इसका बुनियादी मकसद ये है कि सिचुएशन को आपके सामने रखा जा सके। नंबर की फॉर्म में जो हमारे पास डेटा या इंफॉर्मेशन आ रही है उसको हम समराइज कैसे करेंगे। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का बुनियादी तौर के ऊपर ये पर्पस है। ये डिस्क्रिप्टिव नंबर की सूरत में भी हो सकते हैं, ये डिस्क्रिप्टिव कुछ तस्वीरों की शक्ल में भी हो सकते हैं। भले ये नंबर की सूरत में हो, भले ये तस्वीरों की सूरत में हो, बुनियादी मकसद इनका यही है कि जो डेटा हमें तस्वीर बना रहा है, जो डेटा हमें कहानी बता रहा है, वो क्या है, उसको हम देख सकें। जब हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं तो प्राइमरीली हमारे पास एवरेज जो कॉन्सेप्ट हमने पहले भी सीखा था, मीन, मीडियन और मोड के हवाले से हमारे सामने आता है। इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मैं ज़्यादा वक्त इस पे नहीं लगाऊंगा। हाँ, इस बात के ऊपर ज़रूर जोर दूंगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि किस सिचुएशन में हमें मीन इस्तेमाल करना है, किस सिचुएशन में मीन इस्तेमाल नहीं करना बल्कि मीडियन या मोड इस्तेमाल करना है। मैं इसकी मिसाल आपके सामने रखता हूँ। आपको पता होगा कि जब हम इकोनॉमिक्स टर्म में पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं तो पर कैपिटा इनकम यानी पाकिस्तान में रहने वाला हर शख्स कितने पैसे कमा रहा है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक ये कोई 1280 या 1290 डॉलर के करीब ये रकम बनती है एक साल में, यानी हर साल में हर पाकिस्तानी 1280 या 1290 डॉलर कमा लेता है।
इनको जब हम रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो ये कोई ढाई पौने तीन लाख रुपए के करीब रकम बनती है। और जब हम इनको पर मंथ इनकम के हिसाब से देखते हैं तो अंदाज़न, नॉट एग्जैक्टली, अंदाज़न ये कोई बाईस तेईस हज़ार रुपए के करीब बनते हैं। बहुत हैरानगी की बात है ये कहना कि हर पाकिस्तानी बाईस तेईस हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहा है। बहुत बड़ी रकम है। आ, कुछ के लिए शायद ना हो, लेकिन हमें हमारी ऑब्जर्वेशन में है कि सारे पाकिस्तानी तो ऐसा नहीं कमा रहे। तो ये क्या फिगर गलत कैलकुलेट हुई हुई है? नहीं, फिगर गलत कैलकुलेट नहीं हुई हुई, जो टेक्निक इस्तेमाल करनी चाहिए थी वो नहीं की। आमतौर के ऊपर हम जब पर कैपिटा इनकम यूज़ करते हैं मीन इस्तेमाल करते हैं। अगर मीन इस्तेमाल करें तो अब आपके सामने फिगर मौजूद है, उसके मुताबिक हर पाकिस्तानी बाईस तेईस हज़ार रुपये पर मंथ कमा रहा है, जो अच्छी खासी बड़ी रकम है। सो डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स पढ़ते हुए हम ये जहन में रखेंगे, प्राइमरी फोकस ये होगा कि कब हमने मीन इस्तेमाल करना है, कब मीडियन इस्तेमाल करना है और कब हमने मोड या कोई और टेक्निक हमने इस्तेमाल करनी। तो आइए हम कंप्यूटर पे चलते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि हम ये कैलकुलेट कैसे करेंगे और जब हमारे पास कैलकुलेटेड चीज़ आ गई तो हम ये फैसला कैसे करेंगे कि मीन इस्तेमाल करना है, मीडियन इस्तेमाल करना है या मोड इस्तेमाल करना है। जी स्टूडेंट्स, तो ये वही डेटाबेस है मेरे पास जिसको हम इस्तेमाल करते आए हैं और इस वक्त मैं जो टूल इस्तेमाल करने जा रहा हूँ वो वही data analytics का टूल है जो कि हमने सीखा था कि हम इसको एक्सेल में ऑन कैसे करते हैं। अगर आपके जहन में कोई इश्यूज़ हैं तो प्लीज़ उस से, उस सेशन को आप रेफ़र कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे आप जाके दोबारा देख लें। इस वक्त मेरे पास ये वही एक्सेल की में फ़ाइल मौजूद है और ये डेटा एनालिसिस का टूल मौजूद है। प्राइमरी पर्पज़ मेरा ये है कि मैं इसका डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स यानी समरी स्टैटिस्टिक्स इसकी कैलकुलेट करूं। इनमें से किसी एक वेरिएबल की, लेट से मेरे पास वेरिएबल एज है, उस एज की मैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स कैलकुलेट करता हूं। तो data analysis और ये जो बहुत सारे एनालिसिस जिनका नाम लिखा हुआ है, इन एनालिसिस में मैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स को क्लिक कर लेता हूँ। ओके किया, यहाँ पे मुझे उसको बताना है कि वो वेरिएबल की इंफॉर्मेशन मेरे पास कहाँ पे मौजूद है। तो ये इंफॉर्मेशन मेरे पास ई वन से लेकर ई फाइव थाउजेंड वन तक मेरे पास मौजूद है। कॉलम में इंफॉर्मेशन है और क्योंकि मैं फर्स्ट रो से ये स्टार्ट कर रहा हूँ और फर्स्ट रो में इसका लेबल मौजूद है तो मैं इसको क्लिक कर लिया। दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ऑन करनी है, जो अक्सर जहन से रह जाती है, इस वजह से मैं इसको दोहरा रहा हूँ कि समरी स्टेटिस्टिक्स को ज़रूर क्लिक करना है। यानी हमने एक्सेल को बताना है कि ये जो डेटा जिसको हमने ऊपर मेंशन किया है इसके साथ हमने करना क्या है, कौन सा एनालिसिस हमने करना है। तो हमने इसमें एक्सेल को बता दिया है कि हमने समरी स्टेटिस्टिक्स यहाँ पे ऑन करनी है। इसको ओके का बटन प्रेस किया, depending on the speed of the computer ये हमारे पास उसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी।
अब यहाँ पे जिस तरह अभी मैं डिस्कस कर रहा था, मीन भी मौजूद है, मीडियन भी मौजूद है, मोड भी मौजूद है। हमारे लिए ये प्रॉब्लम है कि किसको यूज़ करें, मीन, मीडियन या मोड। इसके लिए कुछ हमने रूल डेवलप किए हुए हैं। रूल ये है, दो रूल मैं आपके सामने डिस्कस करूँगा। पहला रूल ये है कि हम वेरिएबल की टाइप देखेंगे। अगर वेरिएबल की टाइप क्वांटिटेटिव है तो हम मीन या मीडियन में से कोई चीज़ यूज़ करेंगे, और अगर वेरिएबल की टाइप कैटेगोरिकल है तो हम मोड यूज़ करेंगे। तो rule number one says about the type of variable. If the variable is categorical, always use mode, और अगर ये क्वांटिटेटिव है तो हम मीन या मीडियन में से कोई चीज़ यूज़ करेंगे। ये रूल नंबर वन था। रूल नंबर टू हमें ये बताता है कि जब वेरिएबल क्वांटिटेटिव है तो हमारे पास अभी तक ये डिसीजन लेना बाकी है कि हम मीन को यूज़ करेंगे या मीडियन को यूज़ करेंगे। उसके लिए हम बनाते हैं कि अगर उसकी स्क्यूनेस, अभी मैं आपको बताता हूँ ये स्क्यूनेस हम होती क्या है और हम इसको कहाँ से देखेंगे। अगर डेटा की स्क्यूनेस वन से ज़्यादा है, प्लस या माइनस वन से ज़्यादा है, तो हम हमेशा प्रेफर करेंगे मीडियन को यूज़ करने में। देखिए यहाँ पे मैं लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ प्रेफर करेंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि हम लाजमी तौर पे मीडियन को यूज़ करेंगे, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम प्रेफर करेंगे मीडियन को यूज़ करने। और अगर डेटा की स्क्यूनेस प्लस माइनस वन से कम है तो हम मीन भी यूज़ कर सकते हैं, मीडियन भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग उसमें मीन को यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास वेरिएबल एज है, एज एक क्वांटिटेटिव वेरिएबल है और क्वांटिटेटिव वेरिएबल के लिए अभी हमने रूल नंबर वन में सीखा था कि हम मीन या मीडियन को यूज़ करेंगे। मोड यहाँ पे हमारी चॉइस नहीं होगी क्योंकि वेरिएबल कैटेगोरिकल नहीं था। अच्छा, अब मीन और मीडियन के दरमियान में डिस्टिंक्शन करने के लिए हमारे पास रूल नंबर टू मौजूद है। रूल नंबर टू हमें ये बताता है कि डेटा की स्क्यूनेस हमें ये बताएगी कि हम मीन या मीडियन में से क्या यूज़ करें। अगर आप इसी समरी स्टेटिस्टिक्स में नीचे जाके देखें तो आपको ये रोल नंबर टेन के ऊपर स्क्यूनेस की वैल्यू लिखी हुई मिल जाएगी। अच्छा, स्क्यूनेस का मतलब अंग्रेज़ी का वर्ड है, अंग्रेज़ी का मतलब इसका मतलब है कि डेटे में टेढ़पन कितना है, डेटा टेढ़ा कितना है, सिमेट्री से हटके कितना है। सो, ये एक मैथमेटिकल वैल्यू है, इसकी शेप के ऊपर हम इतना नहीं जाते, प्राइमरीली हमें ग्राफ करना पड़ता है डेटा की स्क्यूनेस को देखने के लिए, लेकिन यहाँ पे हमारे पास एक्सेल की वजह से उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू मौजूद है। और हमने रूल क्या बनाया हुआ है कि अगर ये स्क्यूनेस की वैल्यू प्लस माइनस वन से ज़्यादा है तो हम हमेशा प्रेफर करेंगे मीडियन को यूज़ करने।
अब यहाँ पे अगर आप स्क्यूनेस की वैल्यू देखें तो पॉइंट ज़ीरो नाइन है, पॉइंट ज़ीरो नाइन तो वन से ज़्यादा नहीं है, लिहाजा हमारे पास चॉइस है कि हम मीन और मीडियन में से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं और ज़्यादातर लोग यहाँ पे मीन ही यूज़ करेंगे। लिहाजा इस डेटे को यानी एज के डेटे को प्रेजेंट करने के लिए मैं यूज़ करूँगा मीन को, जो कि यहाँ पे 46.9398 है। सो, यहाँ पे हमारे पास इसका आंसर, यानी आम तौर पे जो हम मीन का तर्जमा करते हैं, आम तौर पे जो डेटा में उम्रें हैं वो 46.93 के लगभग हैं। जी, एक और एग्जांपल में करते हैं। एक और वेरिएबल मेरे पास इनकम का वेरिएबल है, इसमें देखते हैं कि मीन, मीडियन और मोड में से हम क्या चीज़ यूज़ करेंगे। सो, उसी तरीके से हम data analysis को क्लिक किया, डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स को चॉइस किया, ओके का बटन प्रेस किया। यहाँ पे हम डेटा की इंफॉर्मेशन दे देंगे कि जो इनकम का कॉलम यहाँ पे मौजूद है। इनकम का कॉलम हमारे पास ओ वन से लेकर ओ फाइव थाउजेंड वन तक हमारे पास मौजूद है। दूसरी इन्फॉर्मेशन हमने देखनी है कि क्या इसमें लेबल मौजूद है या नहीं। जी, लेबल बिल्कुल मौजूद है क्योंकि मैं ओ वन से स्टार्ट कर रहा हूँ। और जो याद रखने वाली बात है, समरी स्टेटिस्टिक्स को हमने लाजमी तौर पे ऑन करना है, क्योंकि अगर इसको ऑन नहीं करेंगे तो हमें एक्सेल कुछ भी विजुलाइज नहीं करवाएगी। ओके का बटन प्रेस किया तो depending on the speed of your computer ये आपके सामने रिजल्ट आ जाएंगे। अब यहाँ पे हमने देखना है मीन यूज़ करना है, मीडियन यूज़ करना है या मोड। तो सबसे पहले रूल नंबर वन यूज़ किया कि क्या डेटा कैटेगोरिकल था। जी, डेटा कैटेगोरिकल नहीं था, इनकम का डेटा क्वांटिटेटिव का डेटा है, लिहाजा रूल नंबर वन हमें ये बताता है कि हमने मीन या मीडियन में से कुछ यूज़ करना है। और जब मीन या मीडियन में से जब हमने डिस्टिंक्शन करनी है तो हमने रूल नंबर टू को यूज़ करते हुए स्क्यूनेस को देखना है। यहाँ पे अगर इसकी स्क्यूनेस की देखी तो यहाँ पे वैल्यू 5.12 है, जो कि रूल के मुताबिक प्लस माइनस वन से बहुत ज़्यादा है। लिहाजा यहाँ पे मीन को यूज़ करने का तो कोई सवाल पैदा नहीं होता, हम प्रेफर करेंगे मीडियन को यूज़ करने में। सो इनकम के डेटे को प्रेजेंट करने के लिए हमारे पास जो स्टेटिस्टिक्स मौजूद है उसका नाम मीडियन है। तो हम ये कहेंगे कि आम तौर के ऊपर जो इस डेटाबेस में कस्टमर मौजूद हैं उनकी इनकम जो है वो 38,000 के करीब मौजूद है। सो यहाँ पे हमारे पास ये दो एग्जांपल मैंने आपके सामने कर दी। एक कैटेगोरिकल की एग्जांपल भी कर लेते हैं ताकि ये चीज़ जो है वो क्लियर हो जाए। दोबारा हम डेटा पे जाते हैं और यहाँ पे एक वेरिएबल मेरे पास मौजूद है जिसका नाम है जेंडर। जेंडर में कैटेगोरिकल डेटा मौजूद है, ज़ाहिर है मेल का डेटा है या फीमेल का डेटा है। और यहाँ पे दोबारा आपको बता दूँ, ज़ीरो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं मेल के ऊपर, वन रिप्रेजेंट कर रहे हैं फीमेल का। तो उसी तरीके से हम data analysis को क्लिक किया, डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स को चूज़ किया, ओके का बटन प्रेस किया। अब यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन देंगे उस वेरिएबल की, यानी डी कॉलम की डी वन से लेकर डी फाइव थाउजेंड वन तक। बाकी सारी इंफॉर्मेशन वही रहेंगी और ओके का बटन प्रेस किया तो यहाँ पे हमारे सामने उसका मीन मीडियन मोड तीनों वैल्यूज़ आ जाएंगी। यहाँ पे रूल नंबर वन को यूज़ हमने किया तो हमें इंफॉर्मेशन मिली कि क्योंकि डेटा कैटेगोरिकल है लिहाजा हम मोड को यूज़ करेंगे, मीन और मीडियन को चूज़ करने का कोई सवाल यहाँ पे पैदा नहीं होता। सो मोड यहाँ पे वन है। अच्छा, यहाँ पे जो याद रखने वाली बात है, इसका आंसर वन नहीं है, इसका आंसर वन नहीं है। क्यों? क्योंकि वन हमने कोड किया हुआ है फीमेल का, तो हम ये कहेंगे कि आम तौर के ऊपर इस पर्टिकुलर डेटा सेट में जो कस्टमर हैं वो फीमेल है। क्यों? क्यों फीमेल है? क्योंकि वन कोड है फीमेल का। ये हमारे पास इंफॉर्मेशन मौजूद है। उम्मीद, उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, डेटा की कंसिस्टेंसी। डेटा कंसिस्टेंसी एक कॉन्सेप्ट है जो हमें ये बताता है कि डेटा कितना दूर दूर है एक दूसरे से या कितना एक दूसरे के बिल्कुल पास पास है। मैं मिसाल इसकी आपको यूँ देता हूँ कि अगर डेटा में जो वैल्यूज़ हैं वो आप बाज़ार से कोई चीज़ लेने जाते हैं और आपको एक दुकान चीज़ बताती है दस रुपये का, दूसरी दुकान उसी चीज़ की कीमत आपको चालीस रुपये बताती है, तीसरी दुकान उसी चीज़ की कीमत आपको सौ रुपये बताती है, तो फ़ौरन आपके जहन में आ जाएगा कि ये इतना फ़र्क क्यों है। एक चीज़ वही है, एक दुकान दस रुपये बता रही है, एक दुकान चालीस रुपये बता रही है, एक दुकान सौ रुपये बता रही है, तो आपके जहन में आ जाएगा कि यहाँ कोई मामला ज़्यादा गड़बड़ है, शायद क्वालिटी का फ़र्क है या शायद कोई और चीज़ फ़र्क है। लेकिन अगर आप किसी दुकान पे जाएं और आपको किसी चीज़ की कीमत एक दुकान में आपको दस रुपये मिले, दूसरी दुकान में ग्यारह रुपये हो, तीसरी दुकान में नौ रुपये हो, तो आपके जहन में आ जाएगा कि ठीक है, ये चीज़ें जो हैं कीमतें एक दूसरे के बिल्कुल करीब करीब हैं, दूर नहीं है। इसी चीज़ को अगर मैं टेक्निकली आपके सामने बोलूँगा तो मैं कहूँगा कि जहाँ पे वैल्यूज़ करीब करीब हैं तो हम उसको कहेंगे डेटा इज़ कंसिस्टेंट, एक दूसरे के करीब करीब है। और जहाँ पे डेटा कंसिस्टेंट नहीं होता उसमें हम कहते हैं कि डेटा में वेरिएबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अच्छा, अब यहाँ पे हमें इसका एक्सेल कैसे बताएगी? एक्सेल में हमारे पास ये रो नंबर सेवन में अगर आप देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन के नाम का आपको एक कॉलम मिलेगा जो कि आपको point four nine nine six बता रहा है जेंडर के नाम पे। तो अब यहाँ पे हमें ये बता रहा है डेटा के वैल्यूज़ जो हैं वो आपस में करीब करीब हैं, दूर नहीं है। Point four nine is a very small number. इसके कंपैरिजन में अगर आप एज के डेटे में या इनकम के डेटे में स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू यहाँ पे ये इनकम का जो डेटा है वहाँ पे 55.54 है। सो ए जेंडर में ये वैल्यू 0.49 समथिंग थी, जबकि इनकम के डेटे में ये वैल्यू 54 point is quite a large number. तो इससे हम क्या नतीजा निकालेंगे कि जो इनकम का डेटा है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, वैल्यूज़ बहुत कम भी हैं और वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा भी हैं, डेटा बहुत ज़्यादा।
वेरिएबल है, बहुत ज़्यादा उसमें फैलाव मौजूद है, डेटा कंसिस्टेंट नहीं है। तो बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह मैंने दुकानों की कीमतों का आपको बताया कि जब वेरिएबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है तो फ़ौरन हमारे जहन में आता है कि यहाँ पे कोई चीज़ गड़बड़ ज़रूर है कि या डेटे में कोई सबसेटिंग होनी चाहिए थी, मुख्तलिफ़ किस्म का डेटा मौजूद था जिसकी वजह से यहाँ पे इतना ज़्यादा फैलाव है। इसी, इसी के मुकाबले में जब हम डेटा देखते हैं एज का, ये आपकी स्क्रीन पे इस वक्त होगा, इसमें हमारे पास जो स्टैंडर्ड डिविएशन है वो 17.70 है। इसका मतलब है अगर मैं इनकम के साथ इसको कंपेयर करूं तो इनकम के मुकाबले में तो ये डिविएशन या वेरिएशन बहुत कम है। तो इसका मतलब है कि एज में वेरिएशन इतनी ज़्यादा मौजूद नहीं है, लेकिन इनकम में बहुत ज़्यादा वेरिएशन मौजूद है। या इसी चीज़ को मैं दूसरे नंबर पे कहूँ, एज का डेटा जो है वो कंसिस्टेंट है, जबकि इनकम का डेटा कंसिस्टेंट नहीं है। सो एक ही चीज़ को कहने के ये दो तरीके हैं। और जहाँ पे कंसिस्टेंसी ज़्यादा होती है स्टेटिस्टिकली या डेटा एनालिटिकली हम ये बोलते हैं कि वो डेटा ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उसमें वेरिएबिलिटी बहुत कम है। और जहाँ पे वेरिएबिलिटी ज़्यादा होती है वहाँ पे हम कहते हैं कि हमें फर्दर एनालिसिस करना पड़ेगा, फर्दर प्रोब करना पड़ेगा, फर्दर इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी इस, इस पर्टिकुलर, अ, रिसर्च में, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबिलिटी बहुत ज़्यादा है। जी, इस सेशन में हमने देखा कि जब हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं, मीन, मीडियन या मोड की बात करते हैं, तो किस सिचुएशन में हम ये कैसे फैसला करते हैं कि हमें मीन इस्तेमाल करना है, मीडियन इस्तेमाल करना है या मोड इस्तेमाल करना है। उम्मीद है इस सेशन से आपको समझ आ गई होगी।